इस रिपोर्टिंग में मैं आपके सामने लेकर आया हूँ रात सूरत के कपड़ा मार्केट के सामने खड़ा हूँ यहाँ पे होलसेल और काफी ट्रेडिंग कंपनी जो है इस बिल्डिंग में आप उपर देख सकते हैं कि हैं अंदर से बाहर तक आप देख पाएंगे कि कपड़ों का काफी बड़ा कारोबार जो है इस जगे से किया जाता है और यहाँ पे आप आकर अच्छा खासा जो है अच्छे सस्ते दामों में आप यहाँ पे कपड़े का होलसेल जो है बिजने सुरू करने के लिए जगह आपके लिए सबसे ज़्यादा परफेक्ट माना जाता है मैं परिचे कराना चाहूँगा यहाँ पे मेरा फैशन के जो ओनर है मेरे साथ बैठे हुए हैं सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका स्मार्ट आइडियाज में और मैं काफी सुक्र गुजार हूँ कि आपने यहाँ पे आकर वीडियो शूट करने का हमें मौका दिया है अलब जाती है तो यहीं से जाती है सर अली सूरत में ही बनता है और सूरत के अलावा कहीं भी सिंथेटिक साडी का कोई डेप्मेंट है नहीं सर और यहां लगबग 40,000 होलसेलर्स हैं जो मेनिफेक्चिरिंग करते हैं सिंतेटिक साडी और 400 से ज्यादा यूनिट है जहां पर डाइंग और प्रोसेस होता है यह पूरा और खुल मिला कर देखा जाये तो सूरत साडीयों के लिए सबसे बड़ा मार्केट है इंडिया में और यहां से साडीयां देश के कोने कोने तक जाती हैं यहां तक कि कुछ मामलों में विदेशों तक भी सूरत से साडीयां जो है जाती हैं अब हम जानेंगे कि यहां पर किस प्रक हैं तो कॉरियर से मंगवा सकते हैं, ट्रांसपोर्टेशन के जरिये मंगवा सकते हैं, किसी भी तरीके से आप चाह journal concur olonor आपके जहाँ भी जो एरिया है, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की सब सोईदाई शारी का लासे है, और सिंथेटिक साडी में जैसे प्रिंटेट साडी है, वर्क कीवी साडी है, लेंगाज हैं, हर तरीके की साडी यहां manufacturing होती है स्टार्टिंग रेज सूरत की अगर मैं बात करना चाहूं तो यहां 100 रुपीज से साडी स्टार्ट होती है और 15,000, 20,000 रुपे तक की साडी सूरत में बनती है, आप हमारे यहां देखने जाए तो हम लोग जो range manufacture करते हैं, वो हमारे यहां 200 रुपीज साडी बनाते हैं, यह हमारी range है, जो साडी हम बनाते हैं और अगर मेरा experience मानिये तो मुझे लगता है retail shop तक पहुंचते पहुंचते यह साडी का rate डबल हो जाता है, और कई मामलों में तो 13-1400 रुपे तक sale होते हैं यह सारी अच्छा showroom हो तो आराम से उसको sale कर सकता है यानि कि double अगर अपना business करना चाहें इसको तो एक छोटे level में जैसे करना है उसको start तो हमारे यहां से साडी वो मंगवा के जैसे catalog वगएर आते हैं हमारे यहां तो उसमें क्या है 10 साडी का catalog रहता है तो उसमें 10 अगर हमारे यहां से मंगवाएं हैं तो उसमें उसको 80 साडी मिल जाती है और 80 डिजाइन मिल जाती है एक आराम से घर पे लेडिस उससे अपना start कर सकती है business लेडिस वो चाहे जैंट्स हो और एक-एक साडी करके वो बेच सकते हैं आराम से उसमें double मुझे सकते हैं देखिए जहां तक साडीओं की बात है तो मैंने यहां तो काफी सस्ते rate में आप यहां से सारी खरीद सकते हैं और आपके यहां double triple rate में भी बेच सकते हैं अगर आप यहाँ पर साडियों की quality अगर और आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से हैं यहाँ पर इसमें एक cotton range भी आजकल अभी नया development इस्टार्ट हुआ है यह range बहुत बहुत ही low range के अंदर इसको develop किया गया है यह cotton है यह 100% cotton नहीं है यह synthetic cotton है इसको silk cotton भी हम लोग बोलते हैं जैसे इसकी प्योर की साड़ी अगर आप देखना चाहें तो लगबग यह 1000 रुपे इसकी प्योर की साड़ी आती है इसकी original जो होती है अब इसको duplicate में हमने उता रहा है यह मार्ट हो जाती है साड़ी अब इस साड़ी को पल्लू है विविंग पल्लू है इसके अंदर टोटल और सब टोटल इसके अंदर जो है पल्ला ब्लाओ सब कुछ एकदम different style आपको मिलेगी एकदम ऐसा सर तो यह साड़ी यह duplicate साड़ी है लेकिन जो हज्जा और बहुत कम लोग ऐसे हैं जो हमें इसका राज बताते हैं मैंने देखा है काफी लोग बताना ही नहीं चाहते आपका मैं बहुत सुक्रकुजार हूँ कि आपने मुझे कम से कम इतना मौका दिया कि मैं लोगों तक information पहुचा सकूँ कि आखिरकार कपड़ों का जो बजार ह और उसमें क्या मुनाफ़ा है क्या लागत है यह सब जानफ़ा है जहां तक आप देख सकते हैं यहां से खरीद के market में साथ बेची सकते हैं इसको क्योंकि काफी demandable सारी है यह और भी कुछ वेराइटीज है वो बकसे में क्या है वो दिखाई एक बार जैसा कि आप इसके बा रहती है और भूत ही lowest range के अंदर इसको हमने डॉलब किया है यह 200 अचारी इसके साड़ी जाती है सर और 10 साड़ी अलग अलग पेकिंग रहती है पूरा एकदम बहुत ही शांदार तरीके से पेक किया हुआ रहता है हर साड़ी को आप देखेंगे जैसा कि each and every साड़ी पर color wise इसकी shoot किया हुआ रहता है modeling रहती है इसके साड़ी में डिब्बे में packing होके जाती है सर दोसो सवादोसो के साड़ी को कम से कम कितने में retail में जाता हुआ अराम से सर अगर अच्छा showroom है तो वो 500 अपर देखेंगे साड़े 500 आराम से बेच सकती है सर आराम से एड़ कर सकती है सर जैसा कि आपने देखा मैंने यहां के ओनर से बात किया काफी बड़ा कारखाना है और काफी बड़ा बिजनेस है साड़ियों का अगर आप सूरत में आते हैं और रिंग रोड के आसपास में अगर आते हैं तो यहां पे अज मेरा टेक्स्टाइल करके एक शौप है और यहां पे इनका मैनुफैक्चरिंग खुद का है कभी आप इस तरफ आएं और एक बार विजिट करें तो आप देख पाएंगे कि आपको कई सारी बहुत सारी तरह के वराइटी के जो है सारी यहां पे मिल जाती हैं दोस्तों एक चीज मैं और बताना चाहूंगा जैसे यह संबल पूरी सारी आती है संबल पूरी एककत सारी यह मैंने कल नेट के उपर बारा सो रुपए के अंदर यह सारी मैंने कल देखी थी एक लेडिस पहने हुए थी इस सारी को यह सारी अभ लेकिन बिड़ला ही कोई पहचान पाएगा इस चीज को कि ये डुप्लिकेट है पहने हुई साडी अगर आप देखेंगे तो एक तम सेम जैसी लगेगी आपको तो यह मार्केट में कितने में से लगाती है मार्केट में यह जिसे हमसे अगर आपने तीन सो काफी अच्छा है दोस्तों और काफी राज की बात आज आपको पता चल पाया होगा मुझे उमीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा काफी अच्छा और काफी बढ़िया बेवसाय साडियों का आप कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में नीचे अजमेरास फैशन का नंबर, कॉंटेक्ट नंबर, एड्रेस और डिटेल्स दिया हुआ है वहाँ से भी आप इन्हें डाइरेक्ट संपर्क कर सकते हैं दोस्तों मेरा कोशिस यही रहता है कि गाउं में निवासी जनता में जानकारी का आभाव होने के कारण वो सहरों की तरफ पलायन करते हैं मेरा कोशिस यही है कि लोग अपने गाउं छेतर में ही एक अपना बिजनेस, लगू, दियोग, दुकान, कुछ ऐसे आइडियास के साथ खोलें जिनसे वो अपने गाउं छेतर में ही अच्छा खासा मुनाफ़ा कमाएं और अपने परिवार का पेट पाल सकते हैं मैं इस वक्त जो ये फैक्टरी है उसके गोडाउन में आ चुका हूँ और आप देख पाएंगे कि यहां पे काफी तरह के सारियों का भंडारन किया गया है, रख रखाओ किया जा रहा है, फिर यहीं से पैकिंग होने के बाद इन सारियों का सप्लाई आप तक कर दिया आता है, दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि इनके गोडाउन में काफी अलग अलग विराइटी की जो है, सारियों उपलब्ध हैं और आप असानी से खरीद भी सकते हैं, कमलेश जी बिहार के रहने वाले हैं, और कमलेश जी यह बताइए कि यह सारियों का गाम क्या है, यह क काफी अच्छा है और काफी अगर आप सारियों का व्यवसाय करना चाहते हैं, तो काफी अच्छा है सूरत का यह मार्केट और अजमेरा फैशन से आप मेरा रेफरेंस लेकर भी सारियों को खरीद सकते हैं, कमलेश जी एक चीज़ बताइए, आप बिहार के रहने वाले हैं, अगर आपको बिहार में ही कोई बिजनेस मिला होता या रोजगार मिला होता तो क्या आप सूरत वेगर आते हैं? नहीं सर बिल्कुल नहीं आते हैं, लोगों का दर्द होता है, पैसे की तकलीफ के कारण ही कोई भी इंसान शेहरों में भाग दोड की जिन्गी गुजारता है, अगर कमलेश जी को भी कोई ऐसा बिजनेस या कुछ ऐसा पुंजी होता जिस से छोटा मोटा बेवसाय कर पाते तो आज ये सूरत में नहीं बलकि अपने गाउं घर में ही अपने परिवार के पास होते हैं, बिल्कुल सही, कमलेश जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि इन्होंने मुझे इतना हेल्प किया है, यहां पे आज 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